गुड मॉनिंग बच्चों, बच्चों हमने एक टॉपिक स्टार्ट किया हुआ था, चैप्टर स्टार्ट किया हुआ था, जनल, उसके अंदर मैंने आपको कल इलास्टेशन फर्स्ट और सेकिंड करा दी इलास्टेशन थर्ड में कोई चीज है वो देखना कि क्या क्या चीज आपको मैंने बताया था कि गुड्स पर्चेस करने के लिए जो वर्ड यूज होता है वो यूज होता है पर्चेस अगर हम गुड्स पर्चेस करते हैं तो गुड्स पर्चेस करने के लिए जो वर्ड यूज होता है वो पर्चेस ठीक है तो पर्चेस एकाउंट, डेबिट क जो डेविट करते हैं, गुड्स परचेस करना मेरे लिए एक्सपेंस है, and expense always be debit, इसलिए हम इसको डेविट करते हैं, आम मुझे बताओ कर मैं वही गुड्स वापिस करूँगे, ठीक है, तो मेरे पाससे गुड्स जा रहा है, तो आम मुझे बताओ, जो गुड्स परचेस किय मुझा आता मूंगे लिखी expense घोरी एक्सेंस था. और goods लिखे लिखे एक ने वड़ यूस जिया था then purchases purchases. लेकिन अगर उग goods रापिस करते हैं, तो goods जाने के लिए, goods will not loot good, would character yes return now. Mergers purchases return worth use और यह entry में credit होगा. क्यों credit होगा? क्योंकि जब purchase किया था, तो expense debit, और आपको बता है, जब मेरे course वापिस कर दिया, जो purchase किया था वापिस कर दिया, तो मेरा expense क्या हो गया? Decrease. तो आपको मैंने बता है, expense का debit balance, increase पर debit, decrease पर credit, तो goods वापिस करने से, आपका expense decrease हो रहा है, ठीक है? उसके बाद आपको बता है एक वर्ड मैंने बताया था गुड्स सोल्ड के लिए सेल करते टाइंग गुड्स जाता है और गुड्स सोल्ड करने के लिए गुड्स वर्ड यूज नहीं करना sales word use किया था और sale किया था sale entry में credit हो रही थी क्यों credit हो रही थी? माल बेचना मेरी income है and income always be credited मैंने goods बेचा मेरी income हुई, बेचा मैंने ठीक है, तो ये मेरी income है sale किया मैंने उसके बाद आप बताओ, sale किया हुआ goods अगर वापस आ गया तो मेरी income क्या हो गई? decrease, तो आप सबको बता है income का credit balance, increase पे credit, decrease पे debit, ठीक है? लेकिन जो goods आपका वापस आ रहा है उसके लिए goods word use नहीं करोगे sales return sales return word use करोगे और sale return entry में debit होगा, क्यों? sale करते time मेरी income क्या हुई थी? increase increase पे credit, जब मैंने sale किया हुआ goods वापस आ गया, तो income क्या होगे? decrease, decrease पे debit ठीक है? तो ये चार वोड थे बच्चे, goods के लिए थे purchase करते time purchases sale करते time sale और purchase किया हुआ goods वापस करोगे, उसके लिए word purchase return, sale किया हुआ goods वापस आएगा, तो sale return तो आपकी next illustration में ये चीजें आएंगी, तो उसके recording थोड़ा सा ध्यान से समझता है हाँ जे, आपके पास next third illustration है, record the following transaction in the journal of Vishal Brothers आपको question दिया है कि Vishal Brothers के journal में transactions को record करो transactions को क्या करो? record करो, ठीक है? तो देखना हम कैसे record कर रहे हैं? आपकी first transaction है बचे, commence business with cash, commence that means started आपके पास first transaction है, commence, commence that means started, commence business with cash, with cash, rupees 5 lakh business start किया बचे, कितने से? 5 lakh से, every transaction has to affect, बतो start करते हैं, कौन पैसे लगाता है, honor, तो honor में business में पैसे लगाए, तो बतो business में आया क्या, cash, तो debit what comes in, आने माली चीज, debit, तो cash, account, debit, अब बचे, ये पैसे किसमें लगाए है, honor, और आपको बता है, honor के लिए, word क्या ही नूस कराया था, मैंने उसके amount के लिए, capital, ठीक है, actual में अगर honor का नाम, विशाल है न, तो ये exact word है, विशाल's capital, ये, लेकिन, honor A ही है, तो मुझे यहाँ पर capital के साथ नाम लेखना जरूरी नहीं है, आपको बता है, capital, जो credit हो रहा है, वो क्यों हो रहा है, personal account के according, credit all the giver, देने वाले वेक्ती को credit करते हैं, या American system के according, आप बताओ, capital का कौन सा balance होता है, credit, increase पे credit, अगर honor में business में capital लगाई है, तो business में capital क्या हो जालगी, increase, increase पे credit, तो capital, क्यों credit हो रही है, increase पे credit, cash हाया, honor के लिए वर्ड यूस होता है, capital, capital का बेले, credit, increase पे credit, तो two capital account, two capital account, ठीक है, तो five lakh, तो five lakh debit में लिख देना, five lakh credit में लिख देना, ये पूरा लिख लिख लेता है, date, particular, LF, जो हुँ साख लिखते हैं, amount, amount, debit amount, credit amount, particular date, ठीक है, narration लिख देना, started business with cash, narration जरूर लिखनी है, ठीक है, बच्चे, इंग्लिस सिस्टम के कापिटल क्यों credit होगी है, capital, personal account है, honor account, बतला, human being का account, और personal account का रूल में बताया था, debit all the receiver and credit all the viewers, तो honor system दे रहा है, human being दे रहा है, ठीक है, तो देने वाले लेक्ती को credit करके है, तो exact यहाँ पर विशादस capital होता है, लेकिन हम लिखते नहीं है, जब हम partnership start करेंगे, वहाँ दो जने हो जाएंगे, तब हम capital के साथ name specified करेंगे, अभी need नहीं है, हमें, next देख रहा है, goods purchased from Mohan for cash, आपके बस next transaction आ रहे है, goods purchased from Mohan for cash, rupees 50,000, अब बताओ, goods purchased किया है, इसने मुझे नामसर अपना नहीं है, क्योंकि for cash है, goods purchased for cash लिखा हुआ है मेरे पास, ठीक है, goods purchased for cash, तो लिखा हुआ है, goods purchased करने से बताओ, आएगा क्या business में, goods जाएगा क्या, cash, तो दो effect मुझे बता लगे, उसमें से एक effect को debit करो, और दूसरे effect को credit करो, तो बताओ, goods आने के लिए मैंने word के लिउस काया था, purchases, ठीक है, पर्चेस, तो गुर्स आया, पर्चेस एकांट डेट, ठीक है, लेकिन ये debit हुआ है कि इस बेस पे, goods पर्चेस करना में लिए expense है, और expense card, all expenses, is always the debit, बताओ, पर्चेस करना, एक तो effect पता लगया, goods आ लिया, जाएगा क्या, cash, and credit for, goes out, जाने वाली चीज, credit, तो cash को credit करो, to cash account, कितरे का goods पर्चेस किया है, 50,000, ठीक है, 50 debit में लिख देना, 50 credit में लिख देना, और लाइशन लिखिए हैं, आप ए goods पर्चेस for cash, नेक्स सेखना बचे, गूर्स पर्चेस from अजय, गूर्स पर्चेस, नेक्स लिख देना, थर्ड, गूर्स पर्चेस from अजय, गूर्स पर्चेस from अजय, रुपीस 120, अब आपके पास यहाँ पे, तो आपको मैंने काता, नेम देखो, अगर यह नेम ना होता, तो फर्चेस अजय कर रहे हैं, तो गूर्स पर्चेस on credit, तो बताब गूर्स पर्चेस करने से बिसनस पे आएगा क्या, गूर्स, गूर्स आने के लिए वर्ड क्या यूज करोगे, पर्चेस, ठीक है, पर्चेस अगाउंट, गूर्स तो आ गया, लेकिन इस पर cash नहीं जाएगा, क्योंकि we are purchasing at this time on credit, हम on credit purchase करें, गूर्स आ गया, cash नहीं गया, तो बिसनस ने किसी भारवले के पैसे देने है, और मैंने का था बिसनस ने अबर किसी भारवले के पैसे देने है, तो वो बिसनस की क्या होती है, liability, तो बिसनस ने किस से कूर्स परचेस किया है, अजे ऐसे, ठीक है, तो बिसनस की liability क्या हो रही है, increase, तो अमेरिकल सिस्टम के recording liability का कौन सा balance होता है credit, increase पर credit ठीक है, तो इस तक बिजनस की liability increase हो लिया है, तो बताओ बिजनस ने किसको पैसे देने है, आजे को तो आजे बिजनस की liability है तो अजे को credit कर दोगे to aजे to aजे ठीक है, 5000 लिख दें का Goods Purchase from अजे next transaction घूर्स रिटार्न का तो अजे अभी और से गूर्स्ट पर्चेस किया था अजे को आप रूपिस कर रहे कि अजे से हमने पच्छेस किया है बच्चे 1,20 1,20 का गुर्सchu पच्छेस किया था 1,20 चीक है, दूब न-ेक्स आ रहे हैं गुर्स रिटार्न तू अजे बचे जो मैंने अजय से गुड्स पच्छ सिया था था MICHAEL इसमें से हम कुछ गुड्स वापिस कर रहे हैं तो बताऊन वाँ आने रहा हैं लोकि वह जारा है बटेर गुड्स वापिस करते हैं गुड्स जाने के लिए वर्ड यूज करना है परचेस रिटन क्योंकि उस तेम आप परचेस किया звуч cos in the paid क्यो कि उस तेम का पचेस किया वह वह बम गोड़ करें वह तो बताओ उस जब गोड़ जब परचेस किया था कर बंद prepared दो आक-तका यह संस्त क्या हो जाएगा डिग्रीश Umu vuelta लेकिन उस तेम गुट्स के ये जो वाड यूज करोगे वू पुड्चेस रिटार्न वाड यूज करोगे कि 5.000 ना गुट्स वजोपष हो गया Kid intuition आप गया क्यों क्रेड थी एक्साइट्स जब पढ़ मेरेी लाइबलिटी यहां पर क्या हुई थी increase, अब बताओ, मैंने purchase किया हुआ, goods वापिस कर दिया, तो मैंने जो अजे के पैसे देने थे, तो नो मेरी liability क्या हो जाएगी, decrease, liability का कौन सा balance होगा है, credit, increase पे credit, decrease पे debit, ठीक है, अब मेरी liability क्या हो रही है, decrease, और मेरी liability का नाम क्या था, अजे, जब मैंने purchase किया था, liability increase होई थी, जब मैंने goods वापिस किया, तो अब मैंने अजे के कम पैसे देने, तो मेरी liability क्या होगे, decrease, decrease पे debit, तो मैंने यह क्यों debit की, क्योंकि liability, goods वापिस करने से, liability क्या हो रही है, decrease, तो आपकी entry बनी, purchase, account, debit, to purchase return, ठीक है, 5000, उसके वाद नेक्स देखना, goods sold to Rajeeb, next transaction है, goods sold to Rajeeb, goods sold to Rajeeb, goods sold to Rajeeb, ठीक है, आप बताओ, goods sold to Rajeeb, rupees 40,000, goods sold to Rajeeb, आप for cash या on credit, on credit मानेंगे, ठीक है, तो बताओ, goods sold देने से जाएगा क्या, goods, और goods जाने के लिए मैंने word यूज कराया था, sale करते time, sales, ठीक है, अज ये sale, क्यों credit हो ये, माल बेचना मेरी income होती है, and income always be credited, 40,000 का, माल तो बेच दिया, लेकिन cash नहीं आया, because at this time we are selling on credit, ठीक है, माल बेच दिया, cash नहीं आया, किसको बेचा है, राजीव को, तो किसी रेक्ती ने business के पैसे देने है, business में किसको sold किया है, राजीव को, तो राजीव ने business के पैसे देने है, तो राजीव बिजिन्स के पैसे देने है, तो राजीव बिजिन्स का कौन हूँ है, Debtor, उंडे grandfather business की asset, asset का balance pumped divis袂पिट, increase paradigm ETOBE तो इस time business के debtor increase हो रहे है और debtor का नाम है, राजीव seven a debtor business की asset, asset का balance clone देविट, तो राजीव को इसलिए डेबिट कर रहे है ठीक है राजीव's account debit 40,000 हो गया से नरेशन लिखने ना good sold to राजीव यह क्यों डेटर increase हो रहे है डेटर business की asset अमेरे डेटर का नाम क्या है राजीव डेटर business की asset asset का बार इस debit increase पर debit तो इसने हम डेटर increase हो रहे है अम लास्ट राजीव रिटान राजीव रिटान 10% of goods राजीव ने 10% goods राजीव रिटान देखो मैंने राजीव को goods sold किया था कह रहे है राजीव रिटान 10% goods जो मैंने राजीव को goods sold किया था उसने 10% वापिस कर दिया तो मुझे बताब मैंने राजीव को कितना sold किया था 40 40 का 10% 4,000 तो राजीव ने 4000 गुड्स 4000 का गुड्स वापिस कर दिया इसा कौन सा गुड्स वापिस आ है जो sail किया हुआ तो sail किया हुआ गुड्स अगर वापिस आता है तो what use कर रहे है, sales return, account debit, अरकि क्यों debit हुआ है, sale करना मेरी income है, आप बताओ, जब मैंने माल बेचा, तो मेरी वो income थी, income always be credit, लेकिन उस में से कुछ बहुत स्वापिस आ गया, तो मेरी income क्या हो गई, decrease, तो income का credit balance, increase पे credit, decrease पे debit, तो ये मेरी income को decrease कर रहा है, इस ही है debit हुआ, तो 4000 का goods वापिस आ गया, आप अधाओ, जब मैंने goods sold किया था, on credit, तो मेरे debtor क्या हो थे, increase, लेकिन मेरे debtor ने कुछ goods वापिस कर दिया, तो मेरे debtor क्या हो गए, decrease, तो ये मेरे debtor decrease हो जाएगे, तो राजीम में मेरे इतरे मैं से बेरे थे, लेकिन राजीम में 4000 का goods वापिस करदलीर, तो ये मेरे debtor क्या हो जाएगे, decrease, debtor, business की asset, asset का balance, debit, increase पर debit, decrease पर credit, तो इस convince, मेरे debtor decrease हो रहे है, decrease पर credit, ये debtor decrease हो गए, sell करते ये debtor increase हो गए, sell क्याओएगाँ हependa पुरस वापिस आया था, तो मेरे debtor क्या हो गए? यह किसे credit हुआ है? debtor degrees हो गए ठीक है? total दर लेका यहाँ पर जैसे मैंने आपको बता रहा हुआ है ठीक है? तो इस transaction में यह सारी चीजे थी ठीक है? अब मैं आपको next topic next lecture में next topic राउँगी करें trade discount and cash discount